जय हिंद प्यारे साथियों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं SSC GD कांस्टेबल 2022-23 की वर्तमान भर्ती के बारे में। और इस वीडियो में हम मुख्य रूप से दो चीजों के बारे में बात करने वाले हैं। पहला आपका कि यहाँ पे आपका जो फाइनल रिजल्ट होगा वो कब तक डिक्लेयर हो जाएगा, और इसके अलावा नंबर सेकंड पॉइंट है आपका कि आपकी जो कट ऑफ है वो कितने नंबर तक इंक्रीज हो सकती है और आपका फाइनल सिलेक्शन हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। तो इन दोनों सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे, तो वीडियो को आप लास्ट तक ध्यान से जरूर देखें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में कोई भी अपडेट हो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। आगे बढ़ते हैं और आप सभी को जानकारी देते हैं। तो यहाँ पे कुछ चीजें हैं जो कि मैं आप सभी के साथ डिस्कस कर लेता हूं। तो सबसे पहले यहाँ पे रिजल्ट के बारे में अगर आप बात करें तो देखिए, रिजल्ट के बारे में पहले आप सभी के लिए एक नोटिस जारी हुआ था जो कि सीआरपीएफ की तरफ से भेजा गया था और 22/5/2023 का नोटिस था, जिसके बारे में ऑलरेडी मैंने आप सभी को बता दिया था, जिसमें बताया गया था कि ग्यारह हज़ार एक सौ उनहत्तर कांस्टेबल जो रिक्रूट होंगे वो ज्वाइन करेंगे सितंबर 2023 में और ग्रुप सेंटर लेवल की जो तैयारियां होंगी वो आपकी कंप्लीट हो जाएंगी और थर्ड वीक ऑफ अक्टूबर में उन्हें ट्रेनिंग के लिए भेज दिया जाएगा। तो ये नोटिस जारी होने के बाद फिर एक और यहाँ पे ट्रेनिंग कैलेंडर जारी किया जाता है सीआरपीएफ की तरफ से 20 जुलाई 2023 को। तो इस, इस कैलेंडर में सारी चीजें आपकी क्लियर की गई हैं, कौन कौन से सेंटर पे कितने कितने कैंडिडेट आने वाले हैं वो सारी चीजें भी बताई गई हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कांस्टेबल जीडी चौवालीस वीक की ट्रेनिंग के बारे में बताया गया, जिसमें दस हज़ार पाँच सौ नवासी मेल कैंडिडेट और पाँच सौ अस्सी फीमेल कैंडिडेट के बारे में, यानी कि कुल ग्यारह हज़ार एक सौ उनहत्तर कैंडिडेट ट्रेनिंग के लिए जाएंगे। जिनका ट्रेनिंग शेड्यूल बात करें तो constable GD male and female ग्यारह हज़ार एक सौ उनहत्तर और यहाँ पे बताया गया tentative date of the completion of recruitment process, यानी भर्ती प्रक्रिया कब तक कंप्लीट हो जाएगी, तो यहाँ पे बताया गया अगस्त 2023। आप सभी जानते ही हैं कि 10 अगस्त को आपके जो मेडिकल है वो खत्म हो जाएंगे, तो रिक्रूटमेंट से रिलेटेड जो प्रोसेस है वो तो आपका अगस्त में कंप्लीट हो ही गया, ये तो आपका कंफर्म है। इसके बाद का जो प्रोसेस बचेगा वो बचेगा आपका रिजल्ट, कि भाई आपका रिजल्ट जारी होना है, आपके ज्वाइनिंग लेटर जारी होने हैं और आपकी ज्वाइनिंग होनी है। तो इस प्रोसेस के बारे में अगर हम बात करें तो आप यहाँ पे देखेंगे tentative date of the joining of candidate to recruiting group centre, तो यहाँ पे सितंबर 2020 बताया गया है कि सितंबर 2023 में आपकी जो ट्रेनिंग के लिए ज्वाइनिंग स्टार्ट हो जाएगी, ग्रुप सेंटर पे आप पहुंच जाओगे। तो अगर आप ये मानोगे यहाँ पे 10 अगस्त को आपका ये खत्म हो जाएगा, तो हम ये मान के चलते हैं कि लास्ट सितंबर तक आपकी ज्वाइनिंग यहाँ पे हो जाएगी और थर्ड वीक ऑफ अक्टूबर में आपका क्या है कि जो आपकी मेन ट्रेनिंग होती है, मेन ट्रेनिंग भी आपकी स्टार्ट हो जाएगी। तो अगर मैं बात करूं कि रिजल्ट वगैरह कब तक ये डिक्लेयर हो जाएगा, तो आप मान लेना कि लगभग फिफ्टींथ ऑफ सितंबर तक आपका ये जो पूरा प्रोसेस होगा वो कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि फाइनल रिजल्ट वगैरह जो होगा वो डिक्लेयर हो जाएगा। यानी कि आप इतने मानिए कि अगले 40 से 45 दिन के अंदर ये भर्ती पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगी और इसका कोई भी प्रोसेस बाकी नहीं रहेगा। प्रोसेस तो हालांकि अभी कंप्लीट हो जाएगा, बाकी का जो फाइनल रिजल्ट वगैरह जो डिक्लेयर होंगे वो 40 से 45 दिन यानी कि 15 सितंबर तक पूरे जारी हो जाएंगे। साथ ही में अगले 15 से 20 दिन के अंदर आपकी ज्वाइनिंग होके यानी कि सितंबर लास्ट तक आपकी ज्वाइनिंग होके थर्ड वीक ऑफ अक्टूबर में आपकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो इसके अकॉर्डिंग आप अपनी तैयारियां रख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे कैलेंडर भी जारी किया गया है और कैलेंडर के अकॉर्डिंग ही मैं आप सभी को पूरी जानकारी दे रहा हूं। तो पहला पॉइंट यहाँ पे आप सभी का क्लियर हो गया कि इतने कैंडिडेट लगभग यहाँ पे कि इतने डेट तक आपकी जो है ये प्रोसेस स्टार्ट हो सकता है। इससे आगे बढ़ते हैं और आगे आपकी बात आती है कट ऑफ की, जिसके बारे में बहुत ज्यादा कैंडिडेट परेशान रहते हैं कि भाई कट ऑफ कितने नंबर तक अभी इंक्रीज हो सकती है, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट के जैसे किसी के दो नंबर ज्यादा हैं, किसी के चार नंबर ज्यादा हैं, तो मेडिकल तो देके आ चुके हैं। अब इसके बाद ये है कि हमारा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। तो देखो लगभग अगर मैं मानूं तो मेडिकल में शामिल होने वाले कैंडिडेट की संख्या लगभग मैं ले रहा हूं कि यहाँ पे 90,000 प्लस, तो अप्रोक्स 90,000 हमने एक संख्या ली है कि लगभग 90,000 कैंडिडेट ऐसे हैं जिनके मेडिकल हो रहे हैं। अगर मेडिकल में हम बात करें तो देखो मेडिकल में बहुत सारे कैंडिडेट फेल हो रहे हैं, मेडिकल में फेल काफी हो रहे हैं, लेकिन री मेडिकल में उसी हिसाब से पास भी हो रहे हैं। ठीक है, जिस हिसाब से मेडिकल में फेल हो रहे हैं री मेडिकल में उसी हिसाब से पास भी हो रहे हैं। अगर री मेडिकल में भी कैंडिडेट कम पास होते तो आपकी कट ऑफ निश्चित तौर पर काफी कम इंक्रीज होती, लेकिन यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है कि री मेडिकल में अच्छे खासे बच्चे क्वालिफाई हो जा रहे हैं। यानी कि मान के चलो जैसे कि 100 बच्चे हैं, 100 बच्चों में से लगभग इतना देखने के लिए मिल रहा है कि 55 से 60 कैंडिडेट आराम से यहाँ पे क्या है कि क्वालिफाई कर जा रहे हैं मेडिकल में। नॉर्मली मैं आपको एक एवरेज दे रहा हूं और ये हर एक सेंटर पे अलग अलग वेरी करेगा, किसी सेंटर पे ज्यादा भी हो रहे हैं, किसी सेंटर पे बहुत कम कैंडिडेट पास हो रहे हैं, बट अगर आप एवरेज निकालोगे तो पचास से सॉरी पचपन से साठ प्रतिशत के बीच में निकलेगा। अब इसमें से ऐसे मानिए कि जो पैंतालीस से चालीस सॉरी चालीस से पैंतालीस प्रतिशत जो कैंडिडेट फेल हुए, अब इनमें से भी आप इतना मानो कि लगभग जो 40-45 कैंडिडेट फेल होके जा रहे हैं, इसमें से भी लगभग 50 से 60 परसेंट कैंडिडेट आरएमई में भी क्वालिफाई हो रहा है। यानी कम से कम एवरेज एवरेज स्कोर की मैं बात कर लूं कि एवरेज जो कैंडिडेट पास हो रहे हैं वो लगभग 70 प्रतिशत कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि मेडिकल को क्वालिफाई कर ले रहे हैं, चाहे वो पहले डीएमई में क्वालिफाई हो रहे हो फिर या आरएमई में पास हो रहे हो, बट कम से कम आपका जो एवरेज निकल के आ रहा है वो 70 प्रतिशत के आसपास एवरेज निकल के आ रहा है। क्योंकि कहीं पे रिजल्ट काफी डाउन है तो कहीं पे हाई भी आपको दिख रहा है, कहीं पे मॉडरेट भी आपको दिख रहा है, कहीं पे एवरेज बच्चे पास हो रहे हैं, कहीं पे बहुत ज्यादा बच्चे पास हो रहे हैं, कहीं पे बहुत कम बच्चे पास हो रहे हैं। तो ये मेडिकल बोर्ड जो होता है उस पर भी फर्क पड़ता है, सामने जो मेडिकल आपका चेकअप करने वाले डॉक्टर्स हैं उनके ऊपर भी डिपेंड करता है। तो ये सेंटर टू सेंटर वेरी करता है, तो इसलिए आप ये चीज समझ के चलो कि लगभग सत्तर प्रतिशत कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि यहाँ पे क्वालिफाई हो जा रहे हैं। अब अगर हम बात करें कि यहाँ पे सत्तर प्रतिशत अगर कैंडिडेट क्वालिफाई हो रहे हैं तो हमने एक संख्या ली थी कि नब्बे हज़ार कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि मेडिकल में शामिल हो रहे हैं। अगर नब्बे हज़ार का हम ये देखें कि सत्तर प्रतिशत सत्तर प्रतिशत तो सत्तर प्रतिशत आपका निकल के आता है तिरसठ हज़ार, यानी कि तिरसठ हज़ार कैंडिडेट ऐसे होंगे जो कि फाइनल तक आपके आराम से पहुंच जाएंगे। इतने तो तिरसठ से पैंसठ हजार एक लमसम संख्या आप ले सकते हैं। एग्जैक्ट नंबर कहना बहुत मुश्किल होता है, आप सभी जानते हैं। तो तिरसठ से पैंसठ हजार के बीच में मान लो कि तिरसठ से पैंसठ हजार कैंडिडेट ऐसे होंगे जो कि फाइनल में आपके पहुंचेंगे। बाकी का आप सभी को पता है कि पचास हजार एक सौ सतासी आपकी वैकेंसी है और पचास हजार एक सौ सतासी वैकेंसी के अकॉर्डिंग देखें तो लगभग तेरह हजार से पंद्रह हजार कैंडिडेट ऐसे होंगे जो कि फाइनल मेरिट में लिस्ट में बाहर होंगे। अब देखो फाइनल मेरिट लिस्ट में जैसा कि पहले भी आप सभी को ये चीज मैं बता चुका हूं कि यहाँ पे centre to centre, state to state vary करता है, ये डिपेंड करता है नंबर ऑफ कैंडिडेट के ऊपर। ऐसे मान के चलो कि यूपी में जो मेडिकल हो रहे हैं, ऐसा हो सकता है कि इसमें बहुत ज्यादा कैंडिडेट पास हो रहे हो तो यहाँ का यूपी का जो एवरेज निकल के आ रहा हो वो एट्टी क्रॉस कर जाए। और अगर बिहार की बात करें तो हो सकता है कि बिहार में ओवरऑल अगर कैंडिडेट देखा जाए तो हो सकता है कि साठ प्रतिशत ही पास हो रहे हों, क्योंकि जो एवरेज लिया है मैंने सत्तर प्रतिशत वो ऑल ओवर इंडिया का लिया है, जबकि आपकी जो कट ऑफ बनेगी वो आपकी बनेगी स्टेट वाइज। तो अब यूपी में ज्यादा कैंडिडेट क्वालिफाई हो रहे होंगे तो सीधी सी बात है कि आपकी कट ऑफ भी आपकी हाई जाएगी। अगर बिहार में आपके कम कैंडिडेट पास हो रहे हैं तो सीधी सी बात है कि कट ऑफ आपकी लो जाएगी। तो इस चीज पे डिपेंड करेगा। अब ऐसे में क्या है कि अगर आपके दो नंबर ज्यादा हैं, चार नंबर ज्यादा हैं, तो देखो मैं आपको सिर्फ एक ही चीज कहूंगा, उम्मीद पे दुनिया कायम है, लेकिन इतनी ज्यादा उम्मीद मत लगा लेना कि आपका सिलेक्शन ना हो तो बाद में दो चार महीने उसी के चक्कर में पड़े रहो, आगे मूव ऑन ना कर पाओ। तो ये आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। सिंपल सी बात है कि कट ऑफ आपकी इंक्रीज होगी, क्योंकि भाई तेरह से पंद्रह हजार कैंडिडेट को बाहर निकालना है तो इसके लिए निश्चित तौर पे आपकी कट ऑफ इंक्रीज होगी। कुछ स्टेट में हो सकता है दो चार छह नंबर जिनके ज्यादा हैं उनका सिलेक्शन हो जाए, और कुछ स्टेट में इससे भी ज्यादा आपकी कट ऑफ आए जा सकती है, क्योंकि जब ऊपर आपकी कट ऑफ बढ़ती है ना तो वहां पे थोड़ा नंबर्स ज्यादा वैरी करते हैं, क्योंकि ऐसे समझो कि ऊपर वाले कैंडिडेट को निकालने के लिए है ना ज्यादा ज्यादा नंबर आपकी कट ऑफ बढ़ानी पड़ती है, जभी जाके ऊपर वाले कैंडिडेट को बाहर किया जा सकता है। नीचे तो आपके पॉइंट में बहुत सारे कैंडिडेट बाहर निकल जाएंगे, लेकिन ऊपर जैसे जैसे जाएंगे, जैसे ऐसे मान लो कि नीचे अगर मेरिट की बात की जाए तो दशमलव पांच पे आपके काफी सारे कैंडिडेट बाहर चले जाएंगे, लेकिन ऊपर टॉप रैंक में जाएंगे तो दो चार ही कैंडिडेट होते हैं। तो इसलिए जब आपकी मेरिट ऊपर वाले ऑर्डर में पहुंच जाती है तो वहां पे कट ऑफ बढ़ना स्वाभाविक रहता है, और कट ऑफ बढ़ने का रीजन सिर्फ और सिर्फ ये रहता है कि वहां पे टॉपर्स को निकाला जा रहा है, क्योंकि अगर वो फेल हो रहे हैं, क्योंकि अब आप ऐसे समझिए कि पचास लाख में से ये केवल नब्बे हजार कैंडिडेट है, तो ये टॉपर वाले कैंडिडेट तो हैं ही, सीधी सी बात है। तो इसकी वजह से जब टॉप टू परसेंट में कैंडिडेट होंगे तो निश्चित तौर सी बात है कि आपकी कट ऑफ इंक्रीज होगी, और वो आपको कट ऑफ ज्यादा लग सकती है, लेकिन रियलिटी में वैसे ज्यादा नहीं है, बट आपको कट ऑफ वो ज्यादा लगेगी। तो यहाँ पे नंबर्स आप ज्यादा डिपेंड मत रहिएगा, बस उम्मीद रखो और बाकी का टेंशन किसी भी चीज के लिए लेना नहीं है। आपने यहां तक मेहनत की है और ऑल ओवर इंडिया के दो परसेंट कैंडिडेट में अगर आप सेलेक्ट होके पहुंचे हो तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है और बहुत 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 बड़ी।
आप सिर्फ एक ऐसा समझ लो कि अगर आप मेडिकल में बाहर हो जाते हो या मेडिकल क्वालिफाई करके फाइनल मेरिट लिस्ट में बाहर हो जाते हो तो केवल एक कदम दूर हो अपनी मंजिल से। अब एक कदम के लिए आपको और कितनी मेहनत करनी है ये आपको तय करना है। तो निश्चित तौर पे भले ही आज आपको सफलता ना मिली हो, लेकिन सफलता आपको निश्चित तौर पे मिल जाएगी अगर आप कंटिन्यू प्रयास करते रहे तो। तो जो भी चीजें हैं वो मैंने आपको बताने की कोशिश की है। एग्जैक्ट कट ऑफ बताना इसलिए थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि स्टेट टू स्टेट वेरी करेगा, लेकिन फिर भी मैं कह रहा हूं कि दो चार छह नंबर आपकी कट ऑफ आराम से इंक्रीज हो जाएगी। बाकी की जो भी चीजें रहेंगी वो मैं आपको कंटिन्यू बताता रहूंगा। मेडिकल में ऑन एवरेज इतने ही कैंडिडेट पास हो रहे हैं, बाकी के जो भी आप में से बच्चे मेडिकल देके आ चुके हैं वो सभी कमेंट करके बता भी सकते हैं कि कितने प्रतिशत कैंडिडेट आपके सेंटर पर क्वालिफाई हो रहे हैं, जिससे कि एक रफली आइडिया लग पाए। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन पर जरूर प्रेस कर लेना। साथ ही में जिन बच्चों के अच्छे खासे नंबर हैं वो ज्वाइनिंग की अपनी पूरी तैयारियां रखें। जो भी चीजें आपको कंप्लीट करनी है वो अपने एंड से जरूर से कंप्लीट कर लेना ताकि आपको कोई आगे दिक्कत ना हो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।